नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका MIND EXAM के YouTube चैनल पर। जी हां दोस्तों, Delhi Police Driver संबंधित प्रश्नों की ऑलरेडी हमारी 36 क्लास कंप्लीट हो चुकी है और दोस्तों ये हमारी सैंतीसवीं क्लास होने वाली है। और दोस्तों इस सीरीज में हम आपको टॉप 2100 प्लस क्वेश्चन ड्राइवर संबंधित एग्जाम तक फ्री में करवाने वाले हैं। और दोस्तों इन सभी क्वेश्चन की अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं और साथ दोस्तों पिछले वीडियो एक साथ देखना चाहते हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे MIND EXAM की एप्लीकेशन का हमने लिंक प्रोवाइड करवा दिया है। वही दोस्तों प्ले स्टोर से भी आप MIND EXAM की एप्लीकेशन को डाउनलोड करके Free Classes के ऑप्शन में जाके दोस्तों पिछले वीडियो एक साथ देख सकते हैं। साथ दोस्तों हर वीडियो की आप सेपरेट पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। वही दोस्तों इस वीडियो की डेली बेसिस पर नोटिफिकेशन पाने के लिए अभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि दोस्तों जैसे हम वीडियो अपलोड करें आप तक दोस्तों नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सकें। साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। और दोस्तों अगर आप Delhi Police Driver का बेच लेना चाहते हैं तो दोस्तों इस नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों Delhi Police के व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए इस नंबर पर दोस्तों अपना नाम लिख देना है। इसके साथ दोस्तों Delhi Police Driver लिख के भेज देना है। साथ दोस्तों इस नंबर को आपको सेव भी कर लेना है, हम आपका नंबर सेव कर लेंगे। साथ ही दोस्तों आगे की जानकारी आपको अपने नंबर पर ही मिलती रहेगी। तो दोस्तों बिना देरी के आज के पहले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्रॉस टाइप जॉइंट का भाग निम्न में से कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन ए है driving pledge yoke, option B है स्लाइडिंग योक, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, cross joint, cross type joint का दोस्तों आपका जो भाग है वो ड्राइविंग प्लेज योक भी होता है। इसके अलावा दोस्तों स्लाइडिंग योक भी आपका भाग होता है। इन दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका सी रहने वाला है। आज के दोस्तों अगले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला बहुत ही आपका है सिंपल क्वेश्चन है और दोस्तों एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है, टेल गेटिंग का क्या अर्थ है? जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन ए है अत्यधिक निकटता से वाहन का पीछा करना, ऑप्शन बी है अन्य वाहनों से सिग्नल प्राप्त करना और दोस्तों ऑप्शन सी है ट्रैफिक आपकी पुलिस से सिग्नल प्राप्त करना, ऑप्शन सी है नियम के उल्लंघन पर अधिक जुर्माना वहन करना। जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन ए, यानी दोस्तों जो टेल गेट गेटिंग होता है उसका दोस्तों आपका अर्थ है कि अत्यधिक निकटता से वाहन का पीछा करना। चलिए दोस्तों क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन रहने वाला है, सामान्य रूप से मोटर वाहन होते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो भी हमारे इंडिया में मोटर वाहन यानी दोस्तों जो भी व्हीकल होते हैं वो सामान्य रूप से होते हैं right hand drive, option B है centre drive, option C C है आपका left hand drive, option D है आपका इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, आपको इस क्वेश्चन का अच्छे से आंसर पता होगा। ऑप्शन दोस्तों ए आपका इस क्वेश्चन का आंसर रहने वाला है। जो भी इंडिया में व्हीकल चलते हैं वो दोस्तों स्पेशली आपके राइट हैंड ड्राइव ही होते हैं। और दोस्तों अगले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन रहने वाला है, सड़क के बीच में रुकने की स्थिति में क्या प्रयोग करना चाहिए? जहाँ दोस्तों अगर आपकी गाड़ी खराब हो जाती है या दोस्तों अचानक अगर आप ब्रेक लगाते हैं तो दोस्तों आपको क्या प्रयोग करना चाहिए? लाल चेतावनी, ऑप्शन बी है आपका हेडलाइट, ऑप्शन सी है आपकी हॉर्न, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। जी दोस्तों अगर इनमें से हम बात करें तो आपको है लाल चेतावनी दोस्तों रेड लाइट का प्रयोग है वो यहाँ करना चाहिए जब भी दोस्तों आप सड़क के बीच में रुक जाते हैं। और दोस्तों अभी तक आपने Delhi Police Driver का स्पेशल बैच ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों देरी किस बात की, दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Mind Exam के एप्लीकेशन का लिंक प्रोवाइड हमने करवा दिया है, उसको दोस्तों डाउनलोड करके पेड कोर्स में जाके दोस्तों बैच ज्वाइन कर सकते हैं। साथ दोस्तों बैच संबंधित किसी भी जानकारी के लिए इस नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। सबसे बेहतरीन दोस्तों आपका ये बैच रहने वाला है जिसमें हम आपको संपूर्ण सिलेबस कवर करवाने वाले हैं एसएससी के लेवल तक। इसके अलावा दोस्तों पीडीएफ नोट्स मिलने वाले हैं, बेस्ट फैकल्टी दोस्तों आपको एक एक सब्जेक्ट पढ़ाने वाली है। हमारे पास दोस्तों सभी सब्जेक्ट का कोर्स भी अवेलेबल है। इसके अलावा दोस्तों सिर्फ और सिर्फ अगर आप ड्राइवर की ही क्लास लेना चाहते हैं जो आपका पचास नंबर का पोर्शन रहने वाला है तो उसका भी दोस्तों बैच ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप जीके मैथ और रीजनिंग का ही बैच भी ले सकते हैं। बैच लेंगे दोस्तों इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं और Mind Exam के एप्लीकेशन को डाउनलोड करके भी दोस्तों डायरेक्टली आप बैच ले सकते हैं। दोस्तों आज के अगले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन रहने वाला है, वाहन चलाते समय निम्न में से ड्राइवर को कहाँ ध्यान रखना चाहिए। जी हाँ दोस्तों जब भी आप ड्राइविंग करते हैं तो आपको कहाँ ध्यान रखना चाहिए, बाएं पहिए के सड़क के मध्य भाग के किनारों पर, ऑप्शन बी है इंजन बोनेट के अगले मध्य भाग पर, ऑप्शन आपका सी है ए और बी दोनों, या दोस्तों ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहने वाला है। जब भी आप व्हीकल चलाते हैं तो दोस्तों बाएं पहिए के सड़क के मध्य भाग के किनारों पर, इसके अलावा दोस्तों इंजन बोनेट के मध्य भाग पर दोस्तों आप है नजर बनाए रखते हैं, दोस्तों ध्यान रखते हैं। आज के दोस्तों अगले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन रहने वाला है, निम्नलिखित में से मैं सड़क से संबंधित कौन से चिन्ह को रात में देखने में कठिनाई होती है। जी हाँ दोस्तों ऑप्शन ए है सूचक चिन्ह, ऑप्शन बी है बचाव से संबंधित चिन्ह, ऑप्शन सी है सड़क चिन्ह, ऑप्शन डी है ट्रैफिक चिन्ह। जी हाँ दोस्तों ऑप्शन सी आपका है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहने वाला है सड़क चिन्ह। दोस्तों आपको रात में देखने के लिए है वो कठिनाई होती है, क्योंकि दोस्तों जो बाकी आपके चिन्ह होते हैं वो दोस्तों अलग टाइप से यानी दोस्तों प्रिंट किए जाते हैं और दोस्तों उनमें बड़ी होर्डिंग होती है, परंतु दोस्तों जो सड़क चिन्ह होते हैं उनको दोस्तों देखने में काफी कठिनाई होती है। आज के दोस्तों अगला हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन रहने वाला ड्राइविंग मेंबर में में आपके खांचे बने होते हैं। जी दोस्तों जो ड्राइविंग मेंबर होती है उसमें आपके कितने खांचे बने होते हैं, एक, दो, तीन या छह। जी हाँ दोस्तों इस करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का रहने वाला है ऑप्शन सी, यानी दोस्तों जो भी ड्राइविंग मेंबर होती है उसमें आपके तीन खांचे हैं वो बने होते हैं। अगले दोस्तों क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन रहने वाला, निम्न में से कौन से पुर्जे फुट ब्रेक में शामिल होते हैं। जी हाँ दोस्तों जो भी हमारा फुट ब्रेक होता है, पैर का ब्रेक होता है, उसमें कौन से पुर्जे शामिल होते हैं, व्हील सिलेंडर और दोस्तों संबंध यंत्र, ऑप्शन बी है brake hydraulic pipeline, option C है मास्टर सिलेंडर एवं दोस्तों संबंध यंत्र, और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहने वाला है उपरोक्त सभी, यानी दोस्तों ये तीनों ही चीज आपकी जो फुट ब्रेक होते हैं उसमें शामिल है वो होती है। दोस्तों ये तीनों ही पुर्जी आपकी है वो फुट ब्रेक में लगे होते हैं। आज के दोस्तों अगले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यदि पीला यातायात संकेत बीच में होता है तो हरा यातायात संकेत कहाँ होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और दोस्तों एग्जाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। यदि पीला यातायात संकेतक बीच में हो तो दोस्तों हरा जो यातायात संकेतक है वो कहाँ होगा? दोस्तों ऑप्शन ए है नीचे की ओर, ऑप्शन बी है ऊपर की ओर, दोस्तों ऑप्शन सी है न नीचे न ऊपर, और दोस्तों ऑप्शन डी है कुछ नहीं कहा जा सकता। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहने वाला है नीचे की ओर, यानी दोस्तों अगर पीला जो आपकी रेड लाइट होती है अगर उसमें पीला आपका बीच में होगा, जी हाँ दोस्तों जो आपका है हरा संकेत है वो दोस्तों आपका है नीचे की ओर होगा, दोस्तों रेड लाइट आपकी ऊपर की ओर होने वाली है। आज के दोस्तों हम अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन रहने वाला है बैटरी कितनी तरह की होती है? जी हाँ दोस्तों मुख्यतः बैटरी कितने तरह की होती है? ऑप्शन ए है छह, ऑप्शन बी है दो, ऑप्शन सी है चार, ऑप्शन डी है सात। जी हाँ दोस्तों आपको अच्छे से पता होगा कि बैटरी आपकी मुख्यतः है वो दो प्रकार की होती है, दो तरह की होती है। और दोस्तों अगर आप Delhi Police Driver की बेहतरीन प्रैक्टिस करना चाहते हैं, कोर्स से पढ़ने के बाद प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो सबसे बेहतरीन बुक भी हम आपके लिए लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों कंप्लीट सिलेबस कवर करवाया गया है। इसके अलावा दोस्तों 2100 प्लस आपको क्वेश्चन इस बुक में मिलने वाले हैं और दोस्तों ये क्वेश्चन आपको 43 प्रैक्टिस सेट के माध्यम से मिलेंगे। और दोस्तों इस बुक को आज ही आप अपने घर मंगवाना चाहते हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने है फ्लिपकार्ट और अमेजन का लिंक प्रोवाइड करवा दिया है। वही दोस्तों खुद से भी आप फ्लिपकार्ट और अमेजन पर Delhi police driver best book अगर सर्च करेंगे तो इस कवर पेज वाली बुक को आप आज ही है अपने घर मंगवा सकते हैं। और दोस्तों Delhi Police Driver के ऑनलाइन कोर्स और दोस्तों टेस्ट सीरीज के लिए अभी आप Mind Exam के एप्लीकेशन को डाउनलोड करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। आज के दोस्तों अगले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। वाहन की नंबर प्लेट पर लिखा पहला अक्षर किसका संकेत देता है? जी हाँ दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वाहन की नंबर प्लेट पर लिखा पहला अक्षर किसका संकेत देता है? ऑप्शन ए है आपके वाहन के नंबर का, ऑप्शन बी है क्षेत्रीय कोड का जहां से आपका पंजीकृत किया गया है, ऑप्शन सी है व्हीकल के प्रकार का, या दोस्तों ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। जब दोस्तों देखते ही आप किस क्वेश्चन का आंसर दे देंगे। दोस्तों ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहने वाला है, क्षेत्रीय कोड का जहां से वाहन है वो पंजीकृत कर दिया गया है। दोस्तों किस स्टेट का व्हीकल है उसका दोस्तों पहली जैसे कि एच आर लिखा होता है, या दोस्तों आर जे लिखा होता है, या दोस्तों डी एल लिखा होता है, या यू पी लिखा होता है, तो दोस्तों ये आपके संकेत देते हैं कि व्हीकल है वो किस क्षेत्र का है। आज के दोस्तों हम अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन रहने वाला है इंजन और दोस्तों ट्रांसमिशन के आपसी संबंध को जोड़ने और तोड़ने का कार्य करता है। जहाँ दोस्तों जो इंजन होता है और ट्रांसमिशन सिस्टम होता है उसको आपस में जोड़ने और तोड़ने का कार्य करता है steering, gear box, option C है क्लच, और दोस्तों ऑप्शन आपका डी रहने वाला है फ्रेम। और दोस्तों इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है ऑप्शन सी।
जी हाँ दोस्तों, जो इंजन होता है दोस्तों, जो इंजन के साथ ही ट्रांसमिशन सिस्टम होता है उसको जोड़ने, दोस्तों ट्रांसमिशन सिस्टम को आप गियर बॉक्स भी बोल सकते हैं, उसको जोड़ने और तोड़ने का काम दोस्तों क्लच है वो बॉक्स करता है। आज के दोस्तों अगले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन रहने वाला है, यदि वाहन में कूलिंग सिस्टम का प्रयोग नहीं किया जाए तो कौन सी खराबी आ सकती है। जी हाँ दोस्तों, अगर व्हीकल में कूलिंग सिस्टम का प्रयोग खराब हो जाए या दोस्तों प्रयोग ना किया जाए तो व्हीकल में कौन सी खराबी आ सकती है। दोस्तों ऑप्शन ए है नोकिंग, ऑप्शन बी है प्री इग्निशन, ऑप्शन सी है आपकी डेटोनेशन, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहने वाला है ऑप्शन डी है। दोस्तों तीनों ही खराबी आ जाएगी अगर या तो कूलिंग सिस्टम व्हीकल में उपयोग नहीं किया गया है या दोस्तों कूलिंग सिस्टम खराब हो जाता है, तो दोस्तों ये तीनों दिक्कत आपकी आ सकती है। आज के दोस्तों हम अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। भारी गाड़ियों में आपकी डेफिशियल में इस्तेमाल किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, जो भी आपका डेफिशियल होता है, जैसे कि आपको मैं हम बता भी दें, आपका दोस्तों जो भी चेचिस होता है और दोस्तों चेचिस के पीछे आप एक बड़ा सा भाग ऐसा इस प्रकार का देखते हैं पीछे पीछे के अक्सल में, तो दोस्तों वो आपका डेफिशियल होता है। और दोस्तों उसका यहाँ भारी गाड़ियों में इसका इस्तेमाल है वो किसमें किया जाता है दोस्तों, हाइपो ऑयल का किया जाता है या दोस्तों सी ऑयल क्या किया जाता है, माइक्रो ऑयल क्या किया जाता है, या दोस्तों ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। जी दोस्तों आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहने वाला है हाइपो ऑयल। जी हाँ दोस्तों, भारी गाड़ी में डेफिशियल में आपका हाइपो ऑयल का उपयोग है या इस्तेमाल है वो किया जाता है। आज के दोस्तों अगले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। रेक एंड पेनियन में लगती है। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन ए है स्पोक रोड, ऑप्शन बी है पिटमैन रोड, ऑप्शन सी है रिले रोड, ऑप्शन डी है लेआउट। जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहने वाला है स्पोक रोड। जी हाँ दोस्तों, रेक एंड पेनियन होता है उसमें आपकी स्पोक रोड है वो लगती है। ये दोस्तों आज के महत्वपूर्ण पंद्रह क्वेश्चन थे। और दोस्तों अभी तक Delhi Police Driver का आपने स्पेशल कोर्स ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों देरी किस बात की, इस नंबर पर अभी कॉल कर सकते हैं, बेसंबंधित जानकारी ले सकते हैं, Mind Exam के एप्लीकेशन में जाकर डेमो क्लास भी देख सकते हैं और दोस्तों आज ही बैच को ज्वाइन कर सकते हैं और Delhi Police में अपने एक ड्राइवर की सीट को पक्का कर सकते हैं। और दोस्तों Delhi Police Driver के अगर हम बता दें आपको है, अगर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पर दोस्तों आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, जिसमें आपको लिखना है Delhi Police Driver. इसके अलावा दोस्तों अपने नाम के लिख के साथ भेज देना है और दोस्तों इस नंबर को आपको सेव भी कर लेना है। दोस्तों इस क्लास में, इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे दोस्तों नई क्लास में नए क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।